हेलो एवरीवन, वेलकम और welcome back to my channel. तो गाइज आज है हमारी क्लास 56 और आज की क्लास में हम लोग सीखेंगे puff sleeves की cutting और stitching करना। और इससे पहले जो हमारी क्लास थी 55 उसमें मैंने इसकी drafting करना बताया था, जिसको देखना है वो लोग देख लीजिएगा, मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, ठीक है जी। तो आई होप कि आप लोगों को वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर हम इसकी जो cutting है वो शुरू करते हैं। तो जी ये हमारा फैब्रिक है जिससे हमने स्लीव्स को कट, कट करना है। तो देखिए सबसे पहले हम इसको इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे, बिल्कुल अच्छे से आयरन कर लेना है पहले अपने फैब्रिक को आपने। और अब जो है हम इसकी लंबाई का निशान लगाएंगे। तो सबसे पहले हम बॉटम फोल्डिंग का निशान लगाएंगे, जो नीचे से हम स्लीव्स फोल्ड करते हैं ना, तो उसके लिए हम डेढ़ इंच पर दोनों साइड इस तरह से ऐसे निशान लगाएंगे और इन निशानों को हमने इस तरह से ऐसे मिला देना है। तो जी ये हमारे बॉटम फोल्डिंग का निशान हो जाएगा। अब हमें स्लीव्स की तैयार जो हमारी लेंथ है वो हमें पंद्रह इंच चाहिए, लेकिन मैं साढ़े पंद्रह पर निशान लगा रही हूँ क्योंकि हाफ इंच हमारा ऊपर कंधी की सिलाई में जाएगा। तो देखिए दोनों तरफ से साढ़े पंद्रह पर निशान लगाकर हमने दोनों निशानों को इस तरह से ऐसे मिला देना है। उसके बाद हम आर्मोल का निशान लगाएंगे। तो जो हमारा आर्मोल है वो है आठ इंच। तो देखिए इस तरह से हमने आठ पर निशान लगाना है और तीन इंच पर जो है हम डेप्थ का निशान लगाएंगे इस तरह से। खुली वाली साइड आपने डेप्थ का निशान लगाना होता है। और अब जो हमारा बॉटम है वो है टोटल दस, तो डबल फोल्ड है तो हम पाँच पर निशान लगाएंगे इस तरह से। और अब जो हमने आर्मोल लगाया था ना, वहाँ पर भी हम नीचे बॉटम की जितना ही पाँच इंच पर ऐसे निशान लगा लेंगे। अब ऊपर की साइड इस वाली स्लीव्स में आठ से दस इंच आप लोगों को एक्स्ट्रा रखना होता है, तो मैं आठ इंच रख रही हूँ। अगर आप लोगों को ज़्यादा पफ चाहिए फूला हुआ तो आप लोग दस इंच रख लीजिएगा, और वरना आप लोग सात से आठ दस भी रख सकते हैं। तो मैंने आठ इंच रखा है। अब देखिए ऊपर की साइड से आपने जो है इस तरह से ऐसे जो हमने पाँच इंच पर निशान लगाया है ना, इस तरह से आपने शेप बनानी है एक। जैसे हम आर्मोल की शेप देते थे ना, इस तरह से ही हम यहाँ पर शेप देंगे, बट ये ऊपर से थोड़ी सी लंबी होगी। और अब जो हमने नीचे की साइड तीन इंच पर डेप्थ का निशान लगाया है, वहाँ लाकर हमने इसको इस तरह से ऐसे शेप दे देनी है। ये देखिए इस तरह से मैं थोड़ा डार्क कर देती हूँ ताकि आप लोगों को और अच्छे से नज़र आए। और अब हमने क्या करना है, नीचे जो हमारा बॉटम वाला निशान है उससे हमने इसको इस तरह से ऐसे मिला देना है। और अब इस वाले निशान को हम आगे बढ़ा देंगे और जो आ, मार्जिन का निशान होता है डेढ़ इंच हम उसके लिए लेंगे, यहाँ से भी और यहाँ से भी। अब मार्जिन वाले निशान को भी हमने मार्जिन वाले निशान से मिला देना है। तो जी हमारी जो स्लीव्स है उसकी मार्किंग हो गई है और अब जो है हम इसकी cutting कर देंगे। तो जिस तरह से हमने निशान लगाए हैं वैसे वैसे ही हम इसकी cutting कर देंगे, क्योंकि ऑलरेडी हम सारे मार्जिन इसमें ऐड कर चुके हैं, तो हमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ हम इसी शेप में इसको बिल्कुल अच्छे से कट कर देंगे। और ना बहुत ईजी होती है ये, आप लोग अगर इसकी drafting देख लेंगे ना तो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आ जाएगी। तो लाजमी है आप लोगों ने drafting ज़रूर देखनी है। तो देखिए इस तरह से हमारी cutting हो गई है। अब जो ये हमने निशान लगाया था ना, यहाँ पर हमने इस तरह से ऐसे कट लगा देना है, क्योंकि यहाँ तक हम जो है अपनी प्लेट्स डालेंगे तो ये कट बहुत ज़रूरी है और सेंटर का कट भी लगा देंगे। अब खोल कर मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ कि ये किस तरह से दिखेगी। तो देखिए खोल कर ये कुछ इस तरह से दिखेगी।
अब हमने इसको अगेन डबल फोल्ड करना है इस तरह से, और जो हमारा फ्रंट साइड होता है वो हल्का सा गहरा होता है। तो अब यहाँ पर जो है हम करीबन हाफ़ इंच पर इस तरह से ऐसे गहराई का निशान लगाएँगे फ्रंट साइड की। और अब इसकी भी हम लोगों ने cutting कर देनी है कि ये वाला जो साइड होता है ना, ये हमारा फ्रंट साइड कुर्ती में जुड़ता है, कुर्ती या टॉप जो भी आप लोग बनाएँगे उसमें। तो देखिए इस तरह से हम इसको कट कर देंगे और अगेन मैं यहाँ पर जो है ऐसे कट लगा दूँगी। और अब देखिए अब मैं इसको बताती हूँ कि किस तरह से इसमें प्लेट्स डलेंगी। तो देखिए जहाँ पर ये हमारे कट लगा है ना, यहाँ पर हम इस तरह से ऐसे प्लेट्स बनाएँगे तो हमारा जो है पफ क्रिएट हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से अब आप लोगों को समझ आ गया होगा। तो चलिए अब जो है हम इसकी स्टिचिंग करना शुरू करते हैं। तो जी सबसे पहले हमने क्या करना है, जो हमारा नीचे का बॉटम है उसको हमने इस तरह से ऐसे फोल्ड करना है। नेल्स की हेल्प से इस तरह से हम क्रीच बना देंगे ताकि हमें एक निशान मिल जाए कि हमने कहाँ तक फोल्ड करना है। और इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और इसको सिंपल सिलाई लगा देंगे। अगर आप लोग को तुरपाई करनी होगी तो आप लोगों ने बड़ी सिलाई लगानी है और तुरपाई नहीं करनी होगी तो आप लोगों ने छोटी सिलाई लगानी है। तो देखिए मैं अपनी मशीन की सबसे बड़ी सिलाई यहाँ पर लगा रही हूँ क्योंकि बाद में मैं इस पर तुरपाई करूँगी। तो देखिए इस तरह से हमारा बॉटम फोल्ड हो गया है। आफ्टर बॉटम फोल्डिंग ये कुछ इस तरह से दिखेगी, ये देखिए इस तरह से दिखेगी हमारी स्लीव्स। अब हम इसमें जो है प्लेट्स डालना शुरू करेंगे। उसके लिए हमने इसको ऐसे सिंगल कर लेना है और जो हमारा सेंटर का निशान है वो ये वाला है, तो हम निशान लगा लेंगे। और अब यहाँ पर जो है हमने प्लेट डालनी शुरू करनी है। तो देखिए यहाँ से हम इस तरह से ऐसे प्लेट्स बनाना शुरू करेंगे। तो आप जितनी प्लेट्स एक साइड बनाएँगे दूसरी साइड भी आप लोगों ने उतनी ही प्लेट्स बनानी है, तो काउंट करके बनाइएगा और गहरी गहरी प्लेट्स बनाइएगा। जितनी गहरी प्लेट्स बनाएँगे ना उतना अच्छा आपका पफ दिखेगा। तो देखिए इस तरह से मैं यहाँ पर प्लेट बना रही हूँ। तो मेरी जो टोटल है वो पाँच प्लेट्स जो है यहाँ पर बनी थी। ये देखिए ये तीन और अब एक ये चौथी और ये देखिए ये फोर्थ प्लेट। मैं बहुत आ, मतलब स्लो करके आपको दिखा रही हूँ ताकि आप लोगों को बिल्कुल अच्छे से क्लियरली समझ आए। बिल्कुल भी मैंने फास्ट नहीं किया है इसलिए वीडियो। और ये पाँच, तो जो हमारा कट था वहाँ तक हमने पूरी पाँच प्लेट्स डाल दी हैं। ये देखिए इस तरह से। अब जो हमारा दूसरा साइड है वहाँ के सेंटर में भी हम मतलब सेंटर से जो है हम अगेन जो है प्लेट्स बनाना शुरू करेंगे। ये देखिए इस तरह से जो रुख रहेगा हमारे प्लेट्स का वो सेंटर की तरफ रहेगा। तो देखिए इस तरह से अगेन हम इस साइड भी प्लेट्स बनाना शुरू करेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो दोनों साइड हमने सेम प्लेट्स बनानी है, गिनकर आपने लोगों ने बनानी है, जितनी एक साइड उतनी ही दूसरी साइड, तो आपका बिल्कुल एक जैसा बनेगा। अगर मतलब कम प्लेट्स रहेंगी ना एक साइड तो वो अजीब दिखेगा, तो इसलिए आप लोगों ने दोनों साइड प्लेट्स बनानी है। तो देखिए इस साइड भी हमारी पूरी जो है पाँच प्लेट्स बन गई हैं इस तरह से। आप चाहे तो निशान भी लगाकर बना सकते हैं ताकि बिल्कुल एक जैसी प्लेट्स बने।
ये देखिए, मैंने दोनों तरफ़ जो है पाँच पाँच प्लेट्स बना दी हैं और जो हमारा पफ है वो कितने अच्छे से बनकर जो है मतलब क्रिएट हुआ है यहाँ पर। और अब जो भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक या धागा है उसको कट कर दिया कीजिए साथ के साथ ताकि आपके काम में फिनिशिंग आए। और आप लोग देख सकते हैं कि कितना अच्छा पफ क्रिएट हुआ है यहाँ पर। अब हमने ये जो है फिटिंग की सिलाई लगा देनी है यहाँ पर। तो अब हम जो है फिटिंग की सिलाई लगा देंगे। और मैं आप लोगों को बता दूँ, जो इस तरह की स्लीव्स होती है ना, जो थोड़ा स्टिफ फैब्रिक होता है ना, जैसे कि ऑर्गेन्जा वगैरह तो इन फैब्रिक्स पर ना बहुत अच्छा जो है इसका रिजल्ट आता है। और जो ऐसे लदकने फैब्रिक होते हैं तो उन पर उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है। तो आप लोग टाफ्टा, ऑर्गेन्जा इस तरह के फैब्रिक पर ऐसी स्लीव्स बनाइएगा। तो देखिए हमारी साइड की सिलाई लग गई है। अब मैं इसे खोल कर दिखाती हूँ आप लोग मतलब सीधा कर कर आप लोगों को दिखाती हूँ कि ये किस तरह से दिखेगी। तो देखिए इस तरह से जो है हमारी कुछ स्लीव्स दिखेगी। अब हमने इसको जो है जिस भी चीज़ में आप बनाएँगे, सूट में, कुर्ती में, टॉप में, उसमें आपको अटैच कर देना है। तो जी हमारी जो है स्लीव्स बनकर तैयार है। आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा पफ क्रिएट हुआ है। जितना ईजिली मैं बता सकती थी, मैंने बताने की कोशिश की है। तो I hope कि जो है आज का वीडियो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा और आज की क्लास की सब कुछ आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो जी पसंद आई हो वीडियो और हेल्पफुल रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।